जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। नरेंद्र मोदी की ख्याति पूरे विश्व में फैली हुई है, ये बात जाहिर सी है। जो लोगों को पसंद आता है अच्छी बात है, जिनको पसंद नहीं आता है वो भी अच्छी बात है, क्योंकि हमारे देश में लोकतंत्र है और यही बताता है कि आप किसी से नाराज़ होकर उनके बारे में दो चार बातें सोशल मीडिया पर बोल भी सकते हो। लेकिन उसके बाद भी नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से बार बार सामने आकर पब्लिक के बारे में ही बात करी है, वो दिखाता है कि उनको इन सब बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खासतौर पर अभी पाँच में से चार राज्यों में जीत दर्ज करने के बाद जिस तरह से उन्होंने रोड शो किया गुजरात में, वो दिखाता है कि वो एक चुनाव जीतते ही दूसरे चुनाव की तैयारियों में जुट जाते हैं। लेकिन अभी नरेंद्र मोदी ने परिवारवाद को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया है, साथ ही उन्होंने The Kashmir Files की तारीफ को लेकर भी कुछ शब्द कहे हैं। अब आप खुद ही समझिए कि परिवारवाद की राजनीति हमारे देश में एक ही पार्टी को कितने बड़ा आघात देकर जा रही है और उसके बाद भी वो चीज़ समझ में नहीं आ रही। मतलब कांग्रेस की जो वर्किंग कमेटी है वो एक बार फिर से सोनिया गांधी को ही चुनती है और कहती है कि सोनिया गांधी ही सच्ची लीडर हो सकती हैं। अरे इतनी हारों के बाद तो भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान को ही बदल दिया जाता है, उसके बाद कांग्रेस से पता नहीं क्या ही हम उम्मीद करें। समझते हैं क्या कुछ कहा है नरेंद्र मोदी जी ने परिवारवाद के बारे में और Kashmir Files के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर परिवारवाद पर हमला बोला है। भाजपा संसदीय दल की मीटिंग में मोदी ने सांसदों से कहा कि अगर विधानसभा चुनाव में आपके बच्चों में के टिकट कटे हैं तो उसकी वजह मैं हूं। मेरा मानना है कि वंशवाद लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा है। चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में भाजपा की बम्पर जीत के बाद दिल्ली में पार्टी संसदीय दल की मीटिंग हुई। पीएम ने कहा कि परिवारवाद से जातिवाद को बढ़ावा मिलता है। उन्होंने बीजेपी सांसदों से कड़े लहजे में कहा कि पार्टी में परिवारवाद राजनीति की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दूसरी पार्टियों की वंशवाद की राजनीति के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी। मीटिंग में मोदी ने The Kashmir Files की तारीफ भी करी। उन्होंने कहा कि ऐसी फिल्में बनती रहनी चाहिए। इन्होंने सच उजागर किया है। फिल्म में जो दिखाया गया है कश्मीर के उस सच को दबाने की कोशिश की जाती रही है। पीएम ने भाजपा संसदीय दल की मीटिंग में यूक्रेन से भारतीय छात्रों की वापसी को लेकर भी जानकारी दी। मीटिंग की शुरुआत में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में भाजपा की जीत के लिए प्रधानमंत्री का स्वागत किया गया। इस दौरान पीएम ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा के सम्मान के लिए आगे कर दिया। इसके बाद गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मोदी और नड्डा को बड़ी माला पहनाकर जीत की बधाई भी दी। इससे पहले भाजपा संसदीय बोर्ड ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपुर और गोवा विधानसभा में विधायक दल के नेताओं के चुनाव के लिए सेंट्रल ऑब्जर्वर और को ऑब्जर्वर नियुक्त किए हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को उत्तर प्रदेश के लिए और उत्तराखंड के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को सेंट्रल ऑब्जर्वर बनाया गया है। इसी तरह केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को मणिपुर के लिए सेंट्रल ऑब्जर्वर बनाया गया है, जबकि किरण रिजिजू वहां के को ऑब्जर्वर हैं। गोवा के लिए केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को सेंट्रल ऑब्जर्वर बनाया गया है। पांच में से चार राज्यों में जीत पर दस मार्च की शाम को ही दिल्ली भाजपा कार्यालय में बड़ा जश्न मनाया गया था। उस दौरान मोदी जी ने कहा था कि आज हमारे कार्यकर्ताओं ने जीत का चौका लगाया है। उत्तर प्रदेश ने देश को अनेक प्रधानमंत्री दिए थे, लेकिन पांच साल का कार्यकाल पूरा करने वाले किसी मुख्यमंत्री के दोबारा चुने जाने का ये पहला उदाहरण है। अभी नड्डा जी ने विस्तार से बताया कि उत्तर प्रदेश में सैंतीस साल बाद कोई सरकार लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है।
तीन राज्य यूपी, गोवा और मणिपुर में सरकार में होने के बावजूद भाजपा के वोट शेयर में बढ़ोतरी हुई है। तो जाहिर सी बात है, यहाँ पर मोदी जी ने अपनी सीधे तौर पर बात कही है कि भाई जो भी कुछ चीज़ें चल रही हैं, जिस भी तरीके से हम लोग चुनाव जीत रहे हैं वो सही है। क्योंकि यूपी में आप देखें कई सारे दिग्गज नेता थे जो कि ऐन मौके पर भाजपा से बाहर निकलते जा रहे थे। कहीं ना कहीं ये बात कही जा रही थी कि उनको इस बात का डर था कि उनका पत्ता कटने वाला है, और ये बात सही भी सिद्ध हुई, क्योंकि भाजपा ये चाह रही थी कि जिन भी विधायकों को लेकर पब्लिक नाराज़ है उनको दोबारा टिकट नहीं दिया जाएगा, और इसी कारण से उनके टिकट कटे भी। कहीं ना कहीं लोगों में इस बात को लेकर भी नाराज़गी थी कि उनके भाई भतीजे को आखिर क्यों टिकट नहीं दिया जा रहा है। तो परिवारवाद के खिलाफ ही भाजपा हमेशा से काम कर रही है, और परिवारवाद के खिलाफ क्यों काम करना चाहिए इसका एग्जाम्पल सबसे बड़ा हमें कांग्रेस पार्टी का हश्र देखकर लगा लेना चाहिए कि क्या हाल होता है। जाहिर सी बात है, ये सारी चीज़ें लोगों को समझ में धीरे धीरे आ रही हैं और जैसे भी समझ में आ रही हैं इसका रिएक्शन और भी ज़्यादा निकल कर सामने आ रहा है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।